जोहार, मैं आनंद कुमार और आप देख रहे हैं Jan-Man Ki Baat. दोस्तों, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन कल विधानसभा में सदन का विश्वास हासिल करेंगे और कल ही दोपहर साढ़े तीन बजे राजभवन के बिरसा मंडप में नवनियुक्त मंत्रियों को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई जाएगी। कल यानी 8 जुलाई को सुबह मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सदन में विश्वास का प्रस्ताव पेश करेंगे, जो कि संख्या बल के हिसाब से महज औपचारिकता भर होगा। संख्या बल की चर्चा करें उसके पहले इस बात की चर्चा कर लेते हैं कि हेमंत 3.0 सरकार में कौन-कौन उनके मंत्री बनेंगे। दोस्तों, जब हेमंत सोरेन ने अपनी गिरफ्तारी के पहले इस्तीफा दे दिया था 31 जनवरी 2024 को और 2 फरवरी को चंपई सोरेन की सरकार ने शपथ ली थी, तो उनके साथ Jharkhand मुक्ति मोर्चा के कोटे से मिथिलेश कुमार ठाकुर, बसंत सोरेन, दीपक बिरुआ, बेबी देवी और हफीजुल हसन को मंत्री बनाया गया था। कांग्रेस की तरफ से वही चार लोग मंत्री थे जो हेमंत सोरेन की सरकार में थे, यानी डॉक्टर रामेश्वर उरांव, आलमगीर आलम, बन्ना गुप्ता और बादल पत्रलेख। राजद कोटे के एकमात्र विधायक सत्यानंद भोक्ता हैं, तो वे हेमंत सोरेन की पहली सरकार में भी मंत्री थे, चंपई सोरेन की सरकार में भी मंत्री थे और अब हेमंत सोरेन की ये नई सरकार में भी मंत्री होंगे। इसमें कोई शक शुभा कुछ कोई भी इसमें बट किंतु परंतु नहीं है। तो एक तरह से हेमंत सोरेन के अलावा जिस किसी का पद इस सरकार में सुरक्षित हो सकता है वो सत्यानंद भोक्ता ही हैं। लेकिन दोस्तों, नई बात यह है कि चंपई सोरेन जो 31 जनवरी 2024 की शाम तक हेमंत सोरेन की सरकार में मंत्री थे और 2 फरवरी 2024 से 3 जुलाई 2024 की शाम तक मुख्यमंत्री थे, अब वे मंत्री बनाए जाएंगे या नहीं, इस बात की चर्चा है। और अगर चंपई सोरेन को मंत्रिमंडल में जगह नहीं मिलती है तो इस बात की संभावना कम है कि Jharkhand मुक्ति मोर्चा कोटे के मंत्रियों में से कोई बदलेगा। और जहां तक दोस्तों मेरी जानकारी है, चंपई सोरेन को कल होने वाले शपथ ग्रहण समारोह में सीट नहीं मिल रही है, यानी वे हेमंत सोरेन की सरकार में मंत्री या डिप्टी सीएम नहीं बनने जा रहे हैं। पहले ये चर्चा थी कि चंपई सोरेन को हेमंत सोरेन की सरकार में मंत्री या डिप्टी सीएम बनाया जा सकता है। तो ऐसा अगर हुआ तो आगामी विधानसभा चुनाव तक चंपई सोरेन इस सरकार का हिस्सा नहीं रहेंगे। चर्चा है कि उनको jmm का कार्यकारी अध्यक्ष या राज्य समन्वय समिति का अध्यक्ष बनाया जा सकता है। एक तरह से उनको संतुष्ट करने की कोशिश हो सकती है, लेकिन सरकार में उनको जगह नहीं मिलेगी, इस बात के पूरे पूरे संकेत मिल रहे हैं।
तो ये हो गई Jharkhand मुक्ति मोर्चा की बात। कांग्रेस की बात करें तो कैश कांड के मामले में आलमगीर आलम की गिरफ्तारी के बाद उसके कोटे से मंत्री का एक पद खाली है। चर्चा है कि आलमगीर आलम की जगह अल्पसंख्यक कोटे को भरने के लिए इरफान अंसारी को जगह मिल सकती है, लेकिन इरफान अंसारी भी दूध के धुले नहीं हैं। वे भी एक दूसरे कैश कांड में फंस चुके हैं। कोलकाता वाला कैश कांड आपको याद होगा, उनके खिलाफ उनके ही एक विधायक अनूप सिंह ने प्राथमिकी दर्ज कराई थी। तो अगर इरफान अंसारी मंत्री नहीं बने तो हो सकता है कि पोड़ैया हाट से कांग्रेस के विधायक प्रदीप यादव को जगह मिल जाए और कांग्रेस कोटे से कोई नया चेहरा लाया गया तो दीपिका पांडे सिंह को भी जगह मिल सकती है। पूर्व कृषि मंत्री बादल को बदले जाने की चर्चा चल रही थी, अगर ऐसा हो गया तो दीपिका की लॉटरी लग सकती है। चंपई सोरेन सरकार के समय कांग्रेस के विरोध के बाद बैजनाथ राम को न्योता देकर उनके आगे से प्लेट हटा ली गई थी, रास्ते से उनको लौटना पड़ा था। इस बार भी बारहवें मंत्री का पद खाली रखा जाएगा या बैजनाथ राम को जगह मिलेगी, यह भी देखने वाली बात होगी। तो दोस्तों, ये तो नए मंत्रियों की बात हो गई। हेमंत सोरेन ने फैसला किया है कि पहले वे फ्लोर टेस्ट पास करेंगे और फिर नए मंत्रियों को शपथ दिलाई जाएगी। ऐसा विधायकों की संभावित नाराजगी और जोड़ तोड़ की संभावना को टालने के लिए किया गया है। खासकर चंपई सोरेन को जिन हालात में बदला गया और उसके बाद उनकी जो बॉडी लैंग्वेज थी उसको भी मद्देनज़र रखा गया है। चार साल और एक महीने तक सत्ता चलाने के दौरान हेमंत सोरेन इस बात को बेहद अच्छी तरह से जान चुके हैं कि उनके सामने कौन-कौन से खतरे आ सकते हैं, इसलिए वे बहुत सावधानी से बहुत फूंक फूंक कर अपने कदम बढ़ा रहे हैं। दोस्तों, लोकसभा चुनाव के बाद Jharkhand विधानसभा में दलगत स्थिति की बात करें, यानी कल होने वाले विश्वास मत में किसके पास कितने विधायक हैं इसकी बात करें तो कुल चार विधायक पांचवीं विधानसभा के ऐसे हैं जो अब सांसद बन चुके हैं, अठारहवीं लोकसभा के सदस्य बन चुके हैं। ये हैं नलिन सोरेन, जोबा मांझी, मनीष जायसवाल और ढुल्लू महतो। और सीता सोरेन ने bjp में शामिल होने के बाद लोकसभा चुनाव लड़ने के तो पहले विधानसभा की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है। तो इक्यासी सदस्यों वाली Jharkhand विधानसभा में पांच सदस्य कम हो गए हैं, तो सदस्य संख्या अब घटकर छिहत्तर हो गई है। स्पीकर यानी विधानसभा के अध्यक्ष सिर्फ टाई की स्थिति में अपना मत दे सकते हैं, वोटिंग कर सकते हैं। तो बहुमत के लिए हेमंत सोरेन को चाहिए सिर्फ उनचालीस विधायकों का समर्थन। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के पास चुनाव के पहले यानी लोकसभा चुनाव के पहले तीस विधायक थे, इनमें सीता सोरेन इस्तीफा दे चुकी हैं और जोबा मांझी और नलिन सोरेन अब सांसद बन चुके हैं। तो यह संख्या तीस से घटकर सत्ताईस हो गई है। इन सत्ताईस में से भी चमरा लिंडा और लोबिन हेम्ब्रम को इंडिया अलायंस के घोषित उम्मीदवारों के खिलाफ बागी उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ने के कारण पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से निलंबित कर दिया गया है। तो वे सरकार का समर्थन करेंगे या नहीं, इस बात पर संशय है और स्पीकर टाई की हालत में ही वोट करेंगे। तो अगर इन तीनों को भी माइनस कर दिया जाए तो Jharkhand मुक्ति मोर्चा के पास 24 विधायकों का समर्थन माना जा सकता है। 24 विधायक jmm को वोट करेंगे। 24 विधायक ही हेमंत सोरेन सरकार के विश्वास प्रस्ताव पर वोट करेंगे। महागठबंधन के दूसरे घटक दल कांग्रेस के पास 17 विधायक हैं और राजद तथा माले के पास एक एक एमएलए है। तो 24 प्लस 17 प्लस 1 प्लस 1 यानी कुल विधायकों का समर्थन हेमंत सोरेन सरकार के पास है।
तैंतालीस।
वैसे bjp के विधायक जयप्रकाश भाई पटेल कांग्रेस में शामिल हो चुके हैं, लेकिन उन्होंने विधानसभा की सदस्यता से इस्तीफा नहीं दिया है। भाजपा ने स्पीकर के न्यायाधिकरण में दल बदल का मामला लिख कर दिया है और कहा है कि जेपी पटेल की सदस्यता रद्द की जाए। तो पटेल विश्वास प्रस्ताव के दौरान वोट कर पाएंगे या नहीं, ये स्पीकर तय करेंगे। अगर चमरा लिंडा और लोबिन हेम्ब्रम विश्वास मत का समर्थन नहीं भी करें तो हेमंत सोरेन सरकार को सदस्यों का समर्थन हासिल है, यानी बहुमत से ज्यादा है।
तैंतालीस।
विपक्ष में जेपी पटेल के bjp छोड़ देने के बाद उसके पास 25 विधायक रह गए थे। इनमें से मनीष जायसवाल और ढुल्लू महतो सांसद बन गए, तो संख्या अब 23 रह गई है। आजसू के पास 3 विधायक हैं और एनसीपी के कमलेश सिंह को जोड़ दें तो एनडीए के खाते में 27 विधायकों का समर्थन है। दो निर्दलीय विधायकों में अमित यादव भाजपा का समर्थन करते आ रहे हैं, लेकिन सरयू राय ने चंपई सोरेन सरकार के विश्वास मत के दौरान किसी का भी समर्थन नहीं किया था और ये नौबत ही नहीं आई थी कि उनको वोट डालना पड़े। तो एनडीए के 27 विधायकों में अगर दो निर्दलियों को भी जोड़ दें, यानी सरयू राय और अमित यादव, और इसके साथ जयप्रकाश भाई पटेल, चमरा लिंडा और लोबिन हेम्ब्रम सबको सरकार के खिलाफ जोड़ दें तो भी कुल मिलाकर 32 का ही आंकड़ा होता है। लेकिन संभावना इस बात की बिल्कुल भी नहीं दिखाई दे रही कि सरयू राय, चमरा लिंडा और लोबिन हेम्ब्रम विश्वास मत के खिलाफ में वोट करेंगे। तो हेमंत सोरेन जैसा कि दिखाई दे रहा है, कल सदन में आसानी से बहुमत हासिल कर देंगे, बहुमत सिद्ध कर देंगे, विश्वास का मत हासिल कर लेंगे। और जो बदलाव उनके मंत्रिमंडल में दिखेगा वह यही होगा कि चंपई सोरेन शायद न दिखाई दें और कांग्रेस के कोटे में एक या दो नए चेहरे दिखाई पड़ें। तो दोस्तों, अब जो भी होगा कल दोपहर साढ़े तीन बजे पता चल जाएगा। तो आप हेमंत सोरेन की इस नई सरकार पर, नए मंत्रिमंडल पर आपको जो लगता है कि कौन नए मंत्री बन सकते हैं या बनने चाहिए, उस पर प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मैं बार-बार आपसे आग्रह करता हूं कि अगर आप वीडियो देखते हैं, पसंद करते हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया करें। अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक इजाज़त दीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।